दोस्तों स्वागत है आप सभी का टोटल सर्किट चैनल में। दोस्तों आपने ये DT830D multimeter तो यूज में लिया ही होगा, लेकिन दोस्तों इस मल्टीमीटर में एक छोटी सी परेशानी आती है। वो परेशानी ये आती है, जैसे ही इसको कंटिन्यूटी मोड पे करके ये लीड होती है, इनको आपस में ऐसे टच करते हैं, इसमें जो बज़र की आवाज़ आती है थोड़ी देर बाद में ये आवाज़ आती है। जैसे मैं ऐसे टच करता हूँ और इस मल्टीमीटर में जैसे ही इस लीड को ऐसे टच करते हैं तो तुरंत आवाज़ आती है। दोस्तों इस मल्टीमीटर में इससे थोड़ा अलग सर्किट होता है बज़र का, तो इसमें तुरंत से ये आवाज़ आती है। ऐसे कितनी बार भी टच करें लेकिन आवाज़ सही आती है और इसमें नहीं आती है। दोस्तों मेरे पास एक कमेंट भी आया है, ये श्रीमान जी लिखते हैं, इनके पास ये DT830D multimeter है। कंटिन्यूटी मोड पे बजर की जो आवाज़ आती है उसमें एक या दो सेकंड का डिले होता है। तो दोस्तों इस बजर की परेशानी को कैसे ठीक करते हैं, आज का वीडियो इसी के बारे में है। सबसे पहले जो इस मल्टीमीटर में आईसी लगती है उसका सर्किट डायग्राम को देख लेते हैं, जो समझने में बहुत ही आसानी रहेगी। इसका मैंने ये सर्किट डायग्राम बना रखा है और इसकी पिन नंबर वन पर देखेंगे तो बजर की एक पिन पिन नंबर वन पर जुड़ी हुई है और पिन नंबर दो इस बजर की वो बैटरी का जो प्लस होता है उसके साथ में जुड़ी हुई है। और इसकी पिन नंबर उनचालीस होती है इस आईसी की, वो वोल्टेज इनपुट पिन होती है। जैसे ही यहाँ पर वोल्टेज का सिग्नल देंगे तो ये आईसी वो डिस्प्ले के अंदर वोल्टेज दिखाएगी। उनचालीस नंबर पिन पर एक वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस लग रही है। इस वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस के पास में ही एक हंड्रेड नैनोफैरेड का कैपेसिटर है। इस कैपेसिटर को यहाँ से हटा देंगे तो ये परेशानी ठीक हो जाएगी, या इस कैपेसिटर की जगह पर दस नैनोफैरेड का कैपेसिटर लगा देंगे तो थोड़ा डिले कम हो जाएगा इसका। दोस्तों ये सर्किट डायग्राम है जो मैंने एक वीडियो बनाया था मल्टीमीटर के ऊपर ही, उसका ये सर्किट डायग्राम है। उस वीडियो में इस बजर के बारे में नहीं बताया था, इस वीडियो में मैंने इस बजर को यहाँ पर ऐड किया है और इस सर्किट डायग्राम के बारे में पूरा समझना है तो मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हो और उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यह आपको सर्किट डायग्राम भी मिल जाएगा। तो पहले इस मल्टीमीटर को खोल लेते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे ये एक रेजिस्टेंस लग रही है, ये रेजिस्टेंस है, ये वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस लग रही है और इसके पास में ही एक कैपेसिटर है, ये हंड्रेड नैनोफैरेड का कैपेसिटर है। इस कैपेसिटर को बाहर निकाल देते हैं और फिर इसको टेस्ट करते हैं।
यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा हुआ था उसको मैंने निकाल दिया है और अब इस मल्टीमीटर को टेस्ट करते हैं। यानी अब आवाज़ ठीक आ रही है, कोई बजर में डिले नहीं है। और इसमें वोल्टेज भी टेस्ट करते हैं, वोल्टेज सही दिखाता है या नहीं। वोल्टेज भी सही दिखा रहा है। तो दोस्तों, आपने इस वीडियो में देखा इसकी बजर का जो डिले होता है उसको कैसे ठीक करते हैं। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आपको ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।